मैं सोचा कि भाई ये तो यहाँ पे था नहीं, वापस आते वक्त बन गया, ऐसा कौन सा कंस्ट्रक्शन है भाई। देखो गाड़ियाँ जब आती है ना तो यहाँ पे थोड़ा दिक्कत हो जाता है। अब देखो बैक करना पड़ेगा क्योंकि सामने वाला बंदा बैक करेगा नहीं। आ, ये रास्ता काफी नैरो है, काफी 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 नैरो है। देख रहे हो क्या हाल है रोड का, अलग ही रोड है भाई, अलग ही रोड है।
जयकारा शेरावाली दा बोल।
साचे दरबार की जय। हे हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सारे? Welcome back to my channel the Moto Velocity. उम्मीद करता हूं आपने इसके पहले वाला व्लॉग देखा होगा, उम्मीद करता हूं आपने सीरीज को प्रॉपर फॉलो किया होगा अभी तक। अगर नहीं किया then do go and check it out from episode one. ये बहुत ही एडवेंचरस सीरीज है और हिडन जेम्स को मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ, तो इसीलिए इनफैक्ट मेरे सारे सीरीज को फॉलो जरूर करो, आपको अलग अलग तरह के एक्सपीरियंसेस मिलेंगे, चीज़ों के बारे में पता चलेगा और साथ ही घर पे बैठ के घूमते भी रहोगे। इससे बड़ी और क्या चाहिए बताओ, इससे बड़ी और क्या चीज़ है। तो अभी मैं आया हुआ हूँ स्कीइंग पॉइंट। ये स्कीइंग ग्राउंड देख रहे हो मेरे आसपास कोई नहीं है। This is the skiing ground of Narkanda and दूर दूर तक कोई नहीं है। और अभी हम यहाँ से निकलने वाले हैं hatu peak पे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आपने इसके पहले वाले व्लॉग को नहीं देखा है then do go and check it out, जहाँ पे मैं नालडेरा से आपको via very scenic and picturesque route, जिसका लास्ट फेज ऑफ रोडिंग था, बहुत ही पतले रास्ते, followed by a trek of seven hundred meters, बहुत ही स्टीप ट्रैक था यहाँ पे पहुंचने के लिए। I put that video at the end screen for your convenience, do go and check it out. तो चलो शुरू करते हैं आज के व्लॉग को। यहाँ पे यहाँ से अब ट्रैक करके नीचे जाएंगे, फिर गाड़ी लेके चलते हैं hatu peak पे। If you are new to the channel, don't forget to hit the like button and subscribe button, and if you are already subscribed, don't forget to share it with your near and dear ones. Let's go.
अभी क्या हुआ, आ, वापस आते वक्त पीछे से ना दो रास्ते कट रहे हैं, मैंने दूसरा रास्ता ले लिया। आपने देखा होगा शायद कुछ होटल्स वोटल्स दिख रहे थे वहाँ पे। मैं सोचा कि भाई ये तो यहाँ पे था नहीं, वापस आते वक्त बन गया, ऐसा कौन सा कंस्ट्रक्शन है भाई। फिर देखा कि नहीं यार, I took a wrong turn. तो वापस आके गाड़ी के पास जा रहे हैं, गाड़ी वहीं पे खड़ी हुई है। And if you are coming over here, don't forget to bring your trekking shoes on guys, क्योंकि एक्यूपंचर के सेशन मिलने वाले हैं यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे खासे। ओहो दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखो। तो भाई ट्रैक ख़त्म, पैसा हजम, अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और शुरू करते हैं अपने जर्नी को यहाँ से hatu peak तक वाया this adventurous road. तो यार अपन ऑफ रोडिंग ट्रेल से आगे नीचे, ये जो पीछे वाला रास्ता देखा अपन ने तो यू टर्न ले लिया, लेकिन जो पीछे वाला रास्ता आपने देखा ये अगर आप सीधा सीधा जाओगे तो अराउंड टू ट्वेंटी किलोमीटर्स में आपको मिलेगा रिकांगपिओ, पू, बेसिकली स्पीति। बढ़िया है, बढ़िया है गुरु। चलो यहाँ से Hatu Peak is approximately ten kilometres और हाफ एन आवर के आसपास गूगल आंटी दिखा रही है। तो चलते हैं आगे, रास्ते दिखाता हूँ मैं आपको, वादियाँ दिखाता हूँ, आप भी भाई एंजॉय करो।
भाई ये रास्ता मैं सच में बता रहा हूँ, देखो गाड़ियाँ जब आती है ना तो यहाँ पे थोड़ा दिक्कत हो जाता है। अब देखो बैक करना पड़ेगा क्योंकि सामने वाला बंदा बैक करेगा नहीं। तो जैसा कि आपने देखा ये रास्ता काफ़ी नैरो है, काफ़ी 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 नैरो है। इसमें मेरे को बिनसर जो वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी थी ना, जो वो वाला रोड था, अगर आपने वो देखा है तो आप कोरिलेट कर सकते हो, अगर आपने नहीं देखा then do go and check it out. तो ये रोड काफ़ी नैरो है और मतलब अगर आपको प्रॉपर तरीके से गाड़ी चलाना आता है, अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो ही आओ, क्योंकि यहाँ पे ऐसे ऐसे पैचेस है जहाँ पे एक गाड़ी मुश्किल से निकल सकती है और उसके बाद अगर सामने से कोई गाड़ी अगर आ जाए ना तो आपका, समझ रहे हो ना, उस हिसाब से मेहनत करना पड़ेगा गाड़ी को पास देने के लिए। तो अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं है then don't come over here, अगर है तो फिर बढ़िया तरीके से आ जाओगे आप, कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से चलाओ, कोई ऐसी बात नहीं है। बाकी रोड्स तो आप देख ही रहे हो, काफी ट्रेचरस रोड्स हैं। बस एक अच्छी चीज़ है कि सीमेंटेड है तो आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, आपकी आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। यहाँ से अप्रोक्सीमेटली चार किलोमीटर और अपने को ऊपर जाना है टुवर्ड्स हाट, जहाँ पे माता जी का मंदिर है। तो चलो रास्ते को एंजॉय करो और लेके चलता हूँ मैं आपको वहाँ पे।
देख रहे हो क्या हाल है रोड का, अलग ही रोड है भाई, अलग ही रोड है। अब चलते धीरे धीरे आगे चलते, ये बहुत ही नैरो रोड है यार, बहुत ही नैरो रोड है। तो धीरे धीरे अगर आओगे ना कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आते जाओ, बढ़िया आ जाओगे। लेकिन हाँ, बहुत ही एडवेंचरस रोड है, once a life time experience आपको मिलना तो गारंटीड है।
तो यार अपन पहुंच चुके हैं हाटू माता टेम्पल पे। After such an adventurous drive, after such an adventurous journey, आपने भी देखा बहुत ही शिद्दत से यहाँ पे आना पड़ता है। और ठीक है माता जी का मंदिर है तो बनता भी है यार, माता जी का मंदिर है, शिद्दत इम्पोर्टेंट है। और जितनी भी तकलीफ़ें होती हैं वो यहाँ पे आके आप उसका आ, समाधान मतलब सोल्यूशन तो मिल ही जाना है। सच्चे मन से आओगे तो सब कुछ ही सही होगा। तो चलो मंदिर के अंदर चलते हैं। माता जी का दर्शन अगर हो पाता है कैमरे के थ्रू तो मैं करवाता हूँ आप सबको दर्शन माता जी का, और उसके बाद फिर एंड करते हैं आज के व्लॉग को। ये थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू अभी मैं दिखाता हूँ, जहाँ पे अभी गाड़ी पार्कड है, अपनी टैंक को जहाँ पे लगा के रखा हुआ है, वो देखो, वो एंजॉय करो, और उसके बाद फिर चलते हैं माता जी के यहाँ पे।
जब अज्ञातवास में पांडव यहाँ पर आए थे जेठ महीने में, तब जो है पिंडी स्वरूप की उन्होंने यहाँ पर पूजा की थी और जिससे शक्ति प्राप्त होती थी वो नित्य प्रति पूजा करते थे पिंडी स्वरूप में। जब यहाँ से बाद में गए, यहाँ पर यहाँ से पांडव चले गए यहाँ से, फिर बाद में पता लगा यहाँ पर जो है घंटियों की आवाज़ आती थी, तब जो है यहाँ पर माता हाटू काली के रूप में उपस्थित हुई। ये बीच में जो है काली माता की प्रतिमा है और इधर को है भद्रकाली माता की प्रतिमा है और इधर को जो है लक्ष्मी माता की है। और ये जो है तब से लेकर जो है प्रसिद्ध स्थान हो गया।
बोलो जय माता दी, जय माँ हाटू,
जय माँ हाटू, जयकारा शेरावाली दा बोल सांचे।
साचे दरबार की जय। hatu peak जब जब आप आते हो, Narkanda is approximately twenty eight hundred metres के हाइट पे, twenty seven twenty eight hundred metres के हाइट पे। But then Hatu peak Narkanda से अप्रोक्सीमेटली आठ किलोमीटर के आसपास का डिस्टेंस होगा, but this is thirty five hundred metres के आसपास। तो विद इन टेन किलोमीटर्स आप आठ सौ नौ सौ मीटर अटेन कर जाते हो, which is a very you know big thing. तो यहाँ पे जब आप आते हो ना, आसपास वादियाँ एंजॉय करते हुए, आप माता जी के नाम लेते हुए यहाँ पे बैठ के मेंटल सेटिस्फैक्शन, सुकून जो अब वो होता है ना बेसिकली, वो फील कर सकते हो। तो यहाँ पे आना रिकमेंडेड ज़रूर है।
चलो फिर एंड करते हैं आज के व्लॉग को यहाँ पे। उम्मीद करता हूँ आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिला होगा। If you are planning your trip, if you are you know planning to come to this part of Himachal, मेरे इस व्लॉग के थ्रू उम्मीद करता हूँ आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिला होगा। और इन हसीन वादियों को देखने के बाद ना यहाँ पे अगर आप आ रहे हो तो थोड़ा ट्रैक करके ऊपर तक और आ जाओ। जो लास्ट फुटेज मैंने दिखाया था, मंदिर से निकलने के बाद थोड़ा ट्रैक करके अपन ऊपर आए थे, और यहाँ से थोड़ा क्लाउडी वेदर है तो प्रोमिनेंट इतना मतलब विजिबल नहीं है, इतने मतलब माउंटेन पीक्स जो स्नो माउंटेन पीक्स जो यहाँ से विजिबल होते हैं those are not visible right now, but still ये जो वैली व्यू है that is perfectly visible from here, and आपने देखा भी इस थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू पे। तो चलो एंड करते हैं आज के व्लॉग को यहाँ पे। If you are new to the channel, don't forget to hit the like button and subscribe to the channel. And if you are already subscribed, you guys also need to share it with your near and dear ones. मिलते हैं अगले व्लॉग पे जो यहाँ से लेके shimla तक का होगा। Till then, cheers!